हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे Acetyl value के बारे में। लास्ट हमने चार वैल्यू थे जो एनालिटिकल कांस्टेंट थे वो देख लिए हैं, ठीक है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री टू देख रहे हैं जो सेमेस्टर थ्री में आता है और यूनिट नंबर हम थ्री अभी कवर कर रहे हैं। तो आज हमारा फिफ्थ वैल्यू है जो है Acetyl value, ठीक है। तो Acetyl value जो होता है वो क्या होता है, पहले डेफिने प्रिंसिपल में ही हम डेफिनेशन देखेंगे, ठीक है। तो कोई एक ग्राम जो सब्सटेंस होता है उसका हम हाइड्रोलिसिस करके जो एसिटिक एसिड उसमें से रिलीज़ होगा, ठीक है, वो एसिटिक एसिड रिलीज़ करने के लिए हमको कितने number of M G of K O H चाहिए, तो वो होता है हमारा Acetyl value, ठीक है। तो acetyl value is the number of M G of K O H required to acetic acid release through the hydrolysis of one gram of acetylated acetylated substance, ठीक है। तो एक एसिटाइलेटेड सब्सटेंस वन ग्राम आपने लिया है, उसका हाइड्रोलिसिस करोगे तो जो एसिटिक एसिड रिलीज़ होगा वो वो रिलीज़ करने के लिए आपको <clears throat> मतलब एक प्रोसेस करने के लिए आपको कितना के ओ एच चाहिए, वो होता है Acetyl value, ठीक है। तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा, बॉईल करना पड़ेगा वह टेन ग्राम सैंपल को two M L acetic sorry twenty M L acetic anhydride के साथ दो आवर्स के लिए, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, तो उसके बाद आपको उसमें six hundred M L water add करना है और उसको बॉईल करना है, ठीक है। उसके बाद उसको सेपरेट करना है, ठीक है, एंड जो प्रोडक्ट होती है उसे और उसको वॉश करना रहता है। और फिर आपको क्या करना पड़ेगा कि जो <clears throat> saponification value आएगा वो आप जो कैलकुलेट करोगे वो हो जाएगा आपका बी। और <clears throat> normal आप जो सब्सटेंस लोगे, ठीक है, उसका जो सैपोनिफिकेशन वैल्यू कैलकुलेट करेगा उसका हो जाएगा ए, ठीक है। तो आपको यहाँ पे दो दो टाइप के सब्सटेंस का सेपोनिफिकेशन करना रहेगा, एक एसिटाइलेटेड सब्सटेंस और एक नॉर्मल सब्सटेंस। मतलब जो मान लो कि आपने एक ऑयल लिया है, ठीक है, एक ऑयल लिया है या तो एक फैट लिया है, तो आप उसका पहले सेपोनिफिकेशन वैल्यू निकालोगे, उसके बाद उसमें एसिड उसको एसिटाइलेशन करके एसिटाइलेटेड बना दोगे तो उसका भी आपको सेपोनिफिकेशन वैल्यू कैलकुलेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो यही प्रोसीजर दोनों के लिए सेम रहेगी, ठीक है। पहले आप सैंपल लोगे, उसको एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ ट्वेंटी एम एल के लिए बॉईल करोगे, फिर उसमें वाटर डालोगे, फिर बॉईल करोगे, फिर प्रोडक्ट को सब सेपरेट करके उसको वॉश करोगे, फिर acetylated substance and normal substance का आप सैपोनिफिकेशन वैल्यू कैलकुलेट करोगे। यहाँ आपके आपको ए और बी नंबर देना है क्योंकि आपको ये फॉर्मूला में रखने पड़ेंगे जो रीडिंग आएंगे वो, ठीक है। तो Acetyl values find करने के लिए जो फॉर्मूला है वो है one one three three five bracket में बी माइनस ए, बी और ए आपको ऊपर दिख ही रहा है कहाँ से लेना है, और divided by one three three five minus A, ठीक है। तो ये फॉर्मूला हो गया हमारा Acetyl value find करने का, ठीक है। अब बात करते हैं उसके सिग्निफिकेंस के बारे में। तो ये क्या मेज़र करता है, हाइड्रोक्सी एसिड, लिपिड में जो हाइड्रोक्सी एसिड्स प्रेजेंट होते हैं वो मेज़र करते हैं। जितना आपका Acetyl value ज़्यादा होगा उतने फ्री फैटी एसिड आपके कंपाउंड में ज़्यादा होंगे, ठीक है। तो ये उसके सिग्निफिकेंस हो गए। अब बात करते हैं iodine value के, ठीक है। तो iodine value में क्या आता है, कि iodine value is the number of grams of iodines absorb by hundred gram of fat और ऑयल, हंड्रेड ग्राम फैट और ऑयल्स, ठीक है, उसमें कितने आयोडीन, नंबर ऑफ आयोडीन कितने एब्जॉर्ब होते हैं वो होता है अपना iodine value, ठीक है। तो ये आप दो मेथड से कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है, Wijs methods and Hubbell's methods, ठीक है। तो दोनों मेथड हम देखेंगे। पहले देखेंगे विज मेथड, उसमें आपको सैंपल और सी सी एल फोर लेना होता है, उसको एक्सेस आयोडीन मोनोक्लोराइड के साथ ट्रीट करना होता है। जो आयोडीन मोनोक्लोराइड होता है वो सॉल्यूशन होता है वो ग्लेशियल एसिटिक एसिड में प्रिपेयर किया जाता है। उसके बाद उसको एक्सेस <clears throat> iodine जो मोनोक्लोराइड रहेगा, ठीक है, उसको हम के आई के साथ ट्रीट करेंगे। उसके बाद उसको टाइट्रेट करेंगे हम सोडियम थायोसल्फेट के साथ स्टार्च इंडिकेटर यूज़ करके, और उसका परफॉर्म करेंगे ब्लैंक टाइट्रेशन भी, ठीक है। <clears throat> ये हमारी फर्स्ट मेथड हो गई, ठीक है। फर्स्ट मेथड में हमको क्या करना है, सैंपल लेना है, ठीक है। सैंपल लेने के बाद उसको एक्सेस आयोडीन मोनोक्लोराइड सोल्यूशन जो हमने ग्लेशियल एसिटिक एसिड में प्रिपेयर किया उसके साथ ट्रीट करवाएंगे। तो सारा तो नहीं रिएक्ट कर पाएगा ना, जो बचेगा हमारा एक्सेस अमाउंट में आयोडीन मोनोक्लोराइड उसका फिर से हमको रिएक्शन करवाना है के आई के साथ। उसके बाद उसको टाइट्रेशन करवाना है हमें सोडियम थायोसल्फेट के साथ स्टार्च इंडिकेटर यूज़ करके, और उसका ब्लैंक भी परफॉर्म करना है, ठीक है। नेक्स्ट हमारी जो मेथड है वो है हमारी हबल्स मेथड। उसमें हमको sample plus C C L four लेना है और उसको ट्रीट करना है excess standard ethanolic I two solution in mercuric chloride, ठीक है। उसके बाद अनयूज्ड जो आयोडीन रहेगा, ठीक है, मैंने बोला ना कि कभी-कभी आपको रिएक्ट करने के लिए जो <clears throat> कम जितना चाहे उससे ज़्यादा अगर कंपाउंड उसमें प्रेजेंट है तो वो बाकी रह जाता है, तो ऐसे अनयूज्ड कहते हैं उसे, ठीक है। तो अनयूज्ड जो आयोडीन रहेगा उसको फिर हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, उसको सोडियम थायोसल्फेट के साथ टाइट्रेशन करके, ठीक है। तो आयोडीन ये कॉमन दो मेथड हो गई, प्रोसीजर ही है, तो आप खुद पढ़ोगे तो भी समझ में आ जाएगा। अब उसका फॉर्मूला देखते हैं। तो iodine value calculate करने के लिए हमको ये फॉर्मूला चाहिए। तो iodine value is equal to twelve point six nine into bracket में B minus, B minus S bracket complete into N divide by W. B मतलब क्या होता है कि हम जो ब्लैंक सॉल्यूशन, ब्लैंक सैंपल लेंगे ना, उसका वॉल्यूम मतलब उसका जो ब्यूरेट रीडिंग आएगा वो, एस मतलब सैंपल का जो आएगा वो, ठीक है, एन मतलब नॉर्मलिटी, डब्ल्यू मतलब वेट ऑफ सैंपल, ठीक है। तो ये, ये हो गया फॉर्मूला। अब देखते हैं सिग्निफिकेंस। तो सिग्निफिकेंस में क्या आएगा कि जो iodine value है वो मेज़र करती है कि सैंपल में कितने डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, अमाउंट ऑफ डबल बॉन्ड, ठीक है। जितने iodine value ज़्यादा होंगी उतने ही उसमें डबल बॉन्ड मतलब अनसेचुरेशन, ठीक है, उतने ही number of double bond present होंगे, मतलब नंबर ऑफ अनसेचुरेशन उतना ही ज़्यादा होगा, ठीक है। ये जो है ना iodine value वो आपको आइडिया देता है ड्राइंग कैरेक्टर के बारे में, ठीक है। जितना अनसेचुरेशन ज़्यादा होगा उतना ही ड्राइंग भी ज़्यादा होगा, ठीक है।
तो यहाँ पे ये जो थर्ड चैप्टर है हमारा वो यहाँ पे कंप्लीट होता है। नोट्स आपको जल्दी ही मिल जाएगी, टेलीग्राम चैनल में आप जुड़ जाइए, आपको नोट्स मिल जाएगी। एक मैंने नोट्स अभी अपलोड कर दी है, बाकी सब एक दो दिन में हो जाएगी, ठीक है। तो नेक्स्ट हम जो देखेंगे टॉपिक वो है हमारे जीटीयू के क्वेश्चन चैप्टर थ्री के, ठीक है। Thank you.